Good morning students. So guys, आज के इस वीडियो में हम स्टडी करने वाले हैं पार्ट फिफ्थ और टॉपिक है long type of question answers of the chapter Purity is Power. तो चलिए स्टूडेंट्स स्टडी करते हैं हम लॉन्ग टाइप क्वेश्चन आंसर्स को लेकर के। So now let's study. Guys, question first is there, what are the merits of purity? Purity के क्या मेरिट्स हैं, क्या गुण हैं? एक और भी क्वेश्चन है, describe purity in different areas and their merits. Purity को डिस्क्राइब कीजिए इन डिफरेंट एरियाज, अलग-अलग क्षेत्रों में, एंड their merits, और इसके क्या गुण हैं वो बताइए आप। So guys answer, purity is a divine gift for mankind on this earth. Purity इस अर्थ पर, इस पृथ्वी पर मानवता के लिए दैवीय उपहार है। The purity of body promotes our physical health. शरीर की पवित्रता हमारे शारीरिक स्वास्थ्य का विस्तार करती है। The purity of thought promotes our morality. विचार की पवित्रता हमारी नैतिकता का विस्तार करती है। And purity of mind provides us with mental peace. मन की पवित्रता हमें मानसिक शांति प्रदान करती है। The purity of heart promotes unselfish love for humanity. और दिल की पवित्रता मानवता के लिए एक निस्वार्थ प्रेम का विस्तार करती है। The purity of action develops a sincere and unselfish service. Purity of action it means कार्य की पवित्रता क्या करती है? Develops a sincere and unselfish service, एक सच्ची और निस्वार्थ सेवा का विकास करती है। आगे देखिए, the purity of society develops the spirit of harmonious unity. Harmonious unity it means सामंजस्यपूर्ण एकता। स्पिरिट इट मीन्स भावना। तो समाज की जो पवित्रता है वह सामंजस्यपूर्ण एकता की भावना का विकास करती है। The purity of the environment provides us with soul elevating serenity. Soul elevating serenity, serenity means शांति, सोल एलिवेटिंग आत्मा का उत्थान करना। तो जो पर्यावरण की पवित्रता है वो हमें आत्मा को उत्थान करने वाली शांति प्रदान करती है। The purity of mind makes our vision, words and deeds pure. Vision it means विचार, दृष्टिकोण, और डीड्स मीन्स कार्य। मन की पवित्रता हमारे विचार, हमारे शब्द मीन्स हमारी वाणी, डीड्स हमारे जो कार्य होते हैं उनको पवित्र कर देती है। Purity makes a man so great and powerful that he can change a bad one into a good man.
Purity जो पवित्रता है एक मनुष्य को इतना महान, इतना पावरफुल बना देती है कि वो एक बुरे व्यक्ति को भी एक अच्छे व्यक्ति में बदल सकता है। Purity provides a spiritual power. Spiritual power means आध्यात्मिक शक्ति। So purity provides a spiritual power. पवित्रता हमें आध्यात्मिक शक्ति प्रदान करती है। एनलाइटन्स अ ब्रेन, और हमारे मस्तिष्क को लाइटन कर सकती है, मीन्स उसको चमका देती है। Purity is the key to all success. So पवित्रता सभी सफलताओं की की है, चाबी है। It establishes harmony and unity in social life. Harmony it means सामंजस्य, यूनिटी मीन्स एकता। तो इस प्रकार से ये हमारे सामाजिक जीवन में एकता और सामंजस्य को स्थापित करती है। Purity itself has the power to make people pure. Purity में एक अपनी ताकत होती है टू मेक पीपल प्योर, लोगों को पवित्र करने की। सो गाइस, ये था हमारा first question. Now let's see second question. As is the mind so is the vision. जैसा मन होता है वैसा ही विचार होता है, सोच होती है। एक्सप्लेन it, इस बात को एक्सप्लेन कीजिए with reference to the Mahabharata episode cited by the writer. Writer ने जो महाभारत एपिसोड से जो घटना ली है उस संदर्भ में आप इस बात को एक्सप्लेन कीजिए। So guys answer. Once Drona summoned the Pandavas and Kauravas for a test. Summon means बुलाना। एक बार द्रोणाचार्य ने पांडव को और कौरवों को दोनों को एक टेस्ट के लिए बुलाया, एक परीक्षा के लिए बुलाया। The eldest of the Pandavas Yudhishthira was asked to fetch a evil man. So Pandav में जो सबसे बड़े थे युधिष्ठिर, उनसे लाने के लिए कहा गया, एक इविल मैन लाने के लिए कहा गया, एक बुरा व्यक्ति लाने के लिए कहा गया। एंड सिमिलरली, और उसी तरह से the eldest of the Kauravas, Kaurava में जो सबसे बड़े थे Duryodhana, was asked to fetch a good man, एक अच्छा व्यक्ति लाने के लिए कहा गया from the society of Hastinapur, Hastinapur के समाज से। युधिष्ठिर बीइंग प्योर हार्टेड, और युधिष्ठिर दिल से पवित्र होने के कारण found everyone to be pious and pure. Pious means पवित्र, तो युधिष्ठिर दिल से पवित्र होने की वजह से उसको हर व्यक्ति पवित्र नजर आया। And Duryodhana being impure minded, impure minded means अपवित्र मन, और दुर्योधन एक अपवित्र मन की होने की वजह से, अपवित्र मन के होने की वजह से found everyone evil and impure, उसको हर व्यक्ति एविल नज़र आया, बुरा नज़र आया, इम्प्योर अपवित्र नज़र आया।
Therefore इसलिए neither Yudhishthira could find out an evil man, इसलिए न तो युधिष्ठिर को एक बुरा व्यक्ति मिल पाया, nor could Duryodhana find out a good man from the society of Hastinapur, और न ही दुर्योधन को एक अच्छा व्यक्ति मिल पाया हस्तिनापुर के सोसाइटी से, समाज से। Both of them failed in their missions, दोनों ही अपने मिशन में कामयाब नहीं रहे, मीन्स असफल रहे। The proverb, इसलिए जो कहावत है, as is the mind so is the vision, जैसा मन होता है वैसा विचार होता है, holds good in both cases, दोनों केसेस में मीन्स सही है। All things are good to the good, हर चीज़ें अच्छी होती हैं अच्छे के लिए। All things are bad to the bad, और सभी चीज़ें बैड होती हैं बैड के लिए। जो व्यक्ति ख़राब होता है उसको हर चीज़ ख़राब नज़र आती है, जो व्यक्ति अच्छा होता है तो उसको हर चीज़ अच्छी नज़र आती है। इसलिए ये जो कहावत है कि जैसा मन वैसा विचार, बिल्कुल एक राइट, एक करेक्ट ये प्रोवर्ब है। सो गाइस, ये था हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड। अब देखिए question number third, describe the significance of the crane episode. ये जो क्रेन, जो पक्षी है जिसे हम सारस बोलते हैं, इसकी घटना या मेंशन इस चैप्टर में Purity is Power में, तो ये जो घटना है, जो क्रेन के जो इंसिडेंट है, ये एपिसोड क्या बताता है, इसके बारे में डिस्क्राइब कीजिए। So guys answer, the crane episode is related to Gautam Rishi who wanted to obtain certain powers through tapasya. ये जो क्रेन एपिसोड है, ये जो घटना है, ये गौतम से रिलेटेड है। गौतम एक ऋषि था who wanted to obtain certain powers, जो एक कुछ शक्तियाँ प्राप्त करना चाहता था थ्रू तपस्या, तपस्या के माध्यम से। He observe rigorous austerities, observe means होता है पालन करना, रिगरस मीन्स कठोर, ऑस्टेरिटीज it means नियम, कठोर नियम। सो उसने कठोर नियमों का पालन किया फॉर अ लॉन्ग पीरियड, लंबे समय तक। वन डे, एक दिन, the rishi was having a holy dip, holy dip means पवित्र डुबकी। एक दिन ऋषि एक पवित्र डुबकी लगा रहा था इन the river, नदी में। When the droppings of a crane, droppings means beat, और उस क्रेन पक्षी की जो बीट होती है, sitting among the branches of a tree, वो पक्षी जो कि ट्री की ब्रांचेज में बैठा हुआ था, शाखाओं में बैठा हुआ था, एक पेड़ की शाखाओं में बैठा हुआ था, फेल ऑन his head, तो उसकी बीट उसके सर पे आकर गिर गई। The rishi got angry, ऋषि गुस्सा हो गया, एंड किल the bird, और पक्षी को मार दिया, विद his angry gauge, अपनी गुस्से भरी, गुस्से भरी नज़रों से।
This event created pride in Gautam, और इस घटना ने गौतम में अहंकार उत्पन्न कर दिया। प्राइड मीन्स अहंकार, घमंड। आफ्टर this, इसके बाद he went to a nearby village, वो एक पास के गांव में गया, टू हैव आर्म्स, भीख मांगने के लिए। When the house lady got late, जब हाउस लेडी लेट हो गई, टू कम आउट, बाहर आने में, so Gautam became angry. So Gautam जो ऋषि था गुस्सा हो गया। एट this, इस बात पर, she said that, उसने कहा, she was not a crane, वो कोई क्रेन पक्षी नहीं है। हियरिंग this, ये सुनकर के Gautam got surprised, Gautam surprise हो गया, हैरान रह गया, एंड हम्बल्ड, और इंसल्टेड महसूस किया उसने, लज्जित महसूस किया। Then she sent him to a man, तब उसने गौतम जो ऋषि होता है उसको एक ऐसे आदमी के पास भेजा, who was also pure and simple, जो वो भी पवित्र था और सिंपल था। That lady and that pious man, तो वो जो लेडी थी, वो जो पवित्र व्यक्ति था, rooted out, rooted out means ख़त्म करना, जड़ से ख़त्म करना, रूटेड आउट गौतम्स प्राइड, तो उन्होंने गौतम के घमंड को जड़ से ख़त्म कर दिया। एंड सिंस then, और तब से Rishi Gautam became simple and gentle, Rishi Gautam simple बन गया एंड जेंटल और विनम्र बन गया। सो गाइस, ये था हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड। अब बात करते हैं question number fourth. Why are sanskar important in our life? संस्कार हमारे जीवन में इम्पोर्टेंट क्यों है, महत्वपूर्ण क्यों है? Answer, sanskar are important in our life because these wash off our impurities. Wash off it means remove करना, ख़त्म करना। इम्प्योरिटीज it means अपवित्रताएं, क्योंकि ये जो संस्कार होते हैं हमारी जो अपवित्रताएं हैं उनको ख़त्म कर देते हैं, उनको वॉश कर देते हैं। एंड बैड हैबिट्स, और हमारे जो बैड हैबिट्स हैं उनको भी ये वॉश कर देते हैं, हमारे जो संस्कार होते हैं। And put the base on which a wall of virtues could be erected. Erected means खड़ा होना। सो, यहाँ बताया गया कि जो संस्कार होते हैं पुट the base, एक बेस तैयार करते हैं, एक आधार तैयार करते हैं, on which a wall of virtues, virtues means अच्छे गुण, सद्गुण, एक ऐसा आधार तैयार करते हैं जिस पर एक अच्छे गुणों की दीवार खड़ी की जा सके। There are some weaknesses present even in a very good boy और गर्ल। तो आगे बताया गया कि एक अच्छे लड़के या एक अच्छे लड़के में कुछ कमियां मिल सकती हैं, कुछ कमियां होती हैं, वीकनेसेस मीन्स कमियां। Sanskars are in fact psychological and religious treatment to root out the weaknesses and implant good thoughts and views. तो यहाँ बताया गया संस्कार जो होते हैं एक साइकोलॉजिकल, एक मनोवैज्ञानिक, एक रिलीजियस ट्रीटमेंट है, एक धार्मिक ट्रीटमेंट है, उपचार है। तो यहाँ बताया गया संस्कार वास्तव में एक मनोवैज्ञानिक और एक धार्मिक उपचार है। To root out the weaknesses, कमियों को ख़त्म करने के लिए, and to implant good thoughts and views, और एक अच्छे विचार स्थापित करने में एक बहुत ही फ़ायदेमंद है, एक ट्रीटमेंट की तरह काम करते हैं संस्कार। When a parrot if train properly, यदि एक पैरेट को अच्छे से ट्रेन किया जाए, उसको प्रशिक्षण दिया जाए, can imitate the human voice, imitate means नकल करना, तो वह मानव आवाज़ की नकल कर सकता है। Then why can a human child not become more perfect and efficient through sanskar? तो एक ह्यूमन चाइल्ड, एक मानव का बच्चा और अधिक परफेक्ट क्यों नहीं बन सकता है, ज़्यादा सफी एफिशिएंट क्यों नहीं बन सकता है? एफिशिएंट मीन्स सक्षम, कुशल, तो ज़्यादा सक्षम कुशल क्यों नहीं बन सकता है? थ्रू संस्कार, संस्कार के माध्यम से। Therefore our forefathers have designed 16 sanskar, और इसीलिए हमारे फोर फादर्स जो हमारे जो पूर्वज थे उन्होंने 16 संस्कार डिजाइन किए हैं, बनाए हैं, to make a man a true man, एक आदमी को एक सच्चा इंसान बनाने में, अ प्योर मैन, एक पवित्र इंसान बनाने के लिए 16 जो 16 संस्कार हैं उनका डिजाइन किया है। It is a fact that, तो ये बात सच है कि वर्च्यूज इनेबल अ पर्सन, जो अच्छे गुण होते हैं, वर्च्यूज मीन्स अच्छे गुण, सद्गुण, जो सद्गुण होते हैं वो एक व्यक्ति को सक्षम बना देते हैं to live a quality life, एक क्वालिटी लाइफ जीने में सक्षम बना देते हैं, एक अच्छी ज़िंदगी जीने में सक्षम बनाते हैं। एंड क्वालिटीज़ ऑफ लाइफ, और जीवन के जो गुण होते हैं, कम थ्रू, वो आते हैं किसमें से आते हैं, कहाँ से आते हैं, come through psychological and religious treatment, वो मनोवैज्ञानिक और धार्मिक उपचार से ही आते हैं। धार्मिक उपचार जैसे कि हमारा धर्म है, हमारे जो धर्म ग्रंथों में जो बातें कही गई हैं कि हमें बुरा नहीं करना है, अच्छे को फॉलो करना है, तो ये सब बातें हमें मीन्स गलत कर्म करने से रोकती हैं, जो बुराइयाँ हैं उनसे हमें बचाती हैं। तो इसलिए ये सब बातें हमें पवित्र बनाने में हमारी मदद करती हैं। That's why sanskars are important in our life. संस्कार हमारे जीवन में महत्वपूर्ण है। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, how does bringing up make all differences difference in shaping lives? Bringing up it means पालन पोषण करना। तो यहाँ बताया गया कि क्वेश्चन है कि पालन पोषण किस प्रकार जीवन को एक आकृति देने में एक डिफरेंस पैदा कर देता है।
इलिस्ट्रेट, इलिस्ट्रेट मीन्स उदाहरण देके समझाना। Illustrate with help of a parrot's episode. तो इस बात को स्पष्ट कीजिए आप, उदाहरण देके समझिए आप तोते वाली घटना से मदद लेके जो इंसिडेंट यहाँ इस चैप्टर में बताई गई है पैरेट वाली, तो इसकी हेल्प लेते हुए इस बात को स्पष्ट कीजिए आप कि किस प्रकार पालन पोषण जीवन को आकृति देने में एक डिफरेंस पैदा करता है। तो चलिए गाइस आंसर देखते हैं हम। The method of bringing up and the atmosphere available around greatly influence the kid's life. जो ब्रिंगिंग अप का जो तरीका है, मीन्स जो पालन पोषण करने का जो तरीका है, and the atmosphere available around, और हमारे जो आसपास का जो वातावरण है, greatly influence the kids life. Greatly means बहुत ज़्यादा, इन्फ्लुएंस it means प्रभावित करना, किड्स लाइफ it means बच्चे का जीवन। तो यहाँ बताया जा रहा है कि एक तो पालन पोषण करने का तरीका, दूसरी बात है कि हमारे आसपास का जो एनवायरनमेंट है, जो एटमॉस्फेयर है, वो बहुत ही ज़्यादा प्रभावित करता है बच्चे के जीवन को। मीन्स बच्चा जिस प्रकार के माहौल में रहेगा उसी तरह का उसका करेक्टर, उसी तरह का उसका चरित्र तैयार होगा, उसी तरह का उसका नेचर बनेगा। तो इसलिए पालन पोषण करने का तरीका और जो माहौल है, एटमॉस्फेयर है, वो बहुत ज़्यादा इफेक्ट करता है बच्चे के जीवन को। One who is brought up in a peaceful and civilized atmosphere, एक व्यक्ति जिसका पालन पोषण होता है, ब्रॉट अप मीन्स पालन पोषण, जिसका पालन पोषण होता है in a peaceful and civilized atmosphere, एक शांत, एक सभ्य वातावरण में जिसका पालन पोषण होता है, बिकम्स जेंटल, तो वो जेंटल बनता है, विनम्र बनता है, एंड सिविलाइज्ड और सभ्य बनता है। While the other who is brought up in an uncivilized atmosphere becomes uncivilized. While means जबकि, जबकि the other means दूसरा बच्चा जिसका पालन पोषण होता है, who is brought up, जिसका पालन पोषण होता है इन एन अनसिविलाइज्ड एटमॉस्फेयर, एक असभ्य माहौल में जिसका पालन पोषण होता है, बिकम्स अनसिविलाइज्ड, तो वो बच्चा कैसे बनता है, अनसिविलाइज्ड, असभ्य बनता है। So it can be well understood, तो इस बात को हम समझ सकते हैं, इस बात को समझा जा सकता है with the help of parrots episode. जो पैरेट की जो एपिसोड है, जो इंसिडेंट है इस चैप्टर में, उसकी मदद से इस बात को हम आसानी से समझ सकते हैं, अच्छे से समझ सकते हैं। There were two parrots, two parrots थे, born together from the same mother, दोनों का जन्म हुआ था एक ही मदर से हुआ था।
One of them was taken away by hunter, उनमें से एक को हंटर जो शिकारी होता है उसके द्वारा ले जाया जाता है। While the other one was taken by a scholar, जो दूसरा जो पैरेट होता है उसको एक स्कॉलर के द्वारा, स्कॉलर मीन्स विद्वान, एक विद्वान के द्वारा उसको ले जाया जाता है।
One who was brought up by the hunter learned the vulgar slang. जो एक पैरेट था जिसका पालन पोषण हंटर के द्वारा हुआ, शिकारी के द्वारा उसका पालन पोषण किया गया, उसने सीखा, लर्न the vulgar slang, एक अभद्र, एक असभ्य भाषा सीखी। वाइल the one, लेकिन जो दूसरा वाला था जबकि ब्रॉट बाय the scholar, जिसका पालन पोषण एक विद्वान के द्वारा हुआ, लर्न टू स्पीक, उस पैरेट ने बोलना सीखा। कैसे बोलना सीखा? विद सॉफ्टनेस, सॉफ्टनेस के साथ, कोमलता के साथ, रिफाइनमेंट के साथ में, एंड कल्चर और सभ्यता के साथ बोलना सीखा। This was due to the way of bringing up, bringing up पालन पोषण। तो ऐसा हुआ किस वजह से हुआ? पालन पोषण करने के तरीके की वजह से हुआ। And the atmosphere available around, और उनके जो आसपास का जो माहौल था उसकी वजह से ऐसा हुआ, क्योंकि हंटर के पास जैसा माहौल था वैसा ही मीन्स उस पैरेट ने फॉलो किया, और स्कॉलर के पास जैसा माहौल था वो माहौल उस पैरेट ने, सेकंड पैरेट ने फॉलो किया। तो हंटर के पास जो पैरेट था वो गंदी लैंग्वेज सीखता है, तो स्कॉलर के पास जो पैरेट था वो एक अच्छी लैंग्वेज बोलना सीखता है, बड़े प्यार से बोलता है। तो ये सब किस वजह से? एक माहौल की वजह से, एक एटमॉस की वजह, एटमॉस्फेयर की वजह से ऐसा हुआ। It is a crystal clear fact that,
तो ये बात बिल्कुल स्पष्ट है कि संस्कार and environment influence people very much. जो संस्कार होते हैं, जो एनवायरनमेंट होता है, लोगों को बहुत ज़्यादा प्रभावित करते हैं। सो गाइस, ये था हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स को लेकर के। Justify the title of the lesson Purity is Power. तो इस लेसन का जो टाइटल है Purity is Power, इसको जस्टिफाई कीजिए आप, इसको सिद्ध कीजिए आप। Answer, Purity is Power is a quite appropriate title of this lesson. Quite appropriate, बिल्कुल उचित। तो जो Purity is Power ये जो टाइटल है बिल्कुल उचित टाइटल है इस लेसन का। The total theme of the lesson moves around the kinds and importance of purity. इस लेसन का जो टोटल जो थीम है, जो विषय है, घूमता है किस, किसके घूम, किस तरफ घूमता है? Moves around the kinds and importance of purity. Purity के इम्पोर्टेंस को लेकर के, प्योरिटी के टाइप्स को लेकर के, प्योरिटी के क्या कितने प्रकार हैं, क्या इसका महत्व है, इम्पोर्टेंस है, इन सब बातों की तरफ ये सारा थीम घूमता है इस लेसन का।
इस चैप्टर में प्योरिटी के बारे में बातें की गई हैं, तो इसलिए जो टाइटल है Purity is Power बिल्कुल एक उचित टाइटल है। इन द बिगिनिंग, शुरुआत में, the lesson explains the types of purity. Lesson की शुरुआत में ही प्योरिटी के टाइप्स एक्सप्लेन होते हैं। The purity of body, purity of thoughts, purity of words, purity of mind, purity of environments, ये सब टाइप्स हैं और डिफरेंट काइंड्स ऑफ प्योरिटीज़, अलग प्रकार की प्योरिटीज़ हैं ये। Along with the types of purity, और प्योरिटी के टाइप्स के साथ साथ the effects of these different purities have been mention. इन अलग अलग प्योरिटीज़ के जो इफ़ेक्ट्स हैं, जो प्रभाव हैं, वो भी मेंशन किए गए हैं, बताए गए हैं, उनकी भी चर्चा की गई है इस चैप्टर में। अपार्ट फ्रॉम दिस, इसके अलावा, अपार्ट फ्रॉम इसके अलावा, it has been illustrated with examples, यहाँ उदाहरण देकर यहाँ समझाया गया है फ्रॉम एपिक्स, एपिक्स मीन्स महाकाव्य, जो महाकाव्य है जैसे महाभारत है, इस प्रकार के एपिक्स से एग्जाम्पल्स लेकर भी यहाँ इलस्ट्रेट किया गया है, समझाने की कोशिश की गई है दैट की what happens when a person becomes pure in mind, क्या होता है जब एक व्यक्ति मन से पवित्र होता है, वर्ड्स वाणी से पवित्र होता है, डीड्स कर्मों से जो कर्म होते हैं उनसे पवित्र होता है, तो क्या होता है। A pure person becomes so powerful, एक पवित्र आदमी इतना पावरफुल बन जाता है कि he can transform a bad man into a good one, कि वो एक बुरे व्यक्ति को भी एक अच्छे व्यक्ति में बदल सकता है।
All these things signify that, तो ये सब बातें स्पष्ट करती हैं the title of this lesson Purity is Power is quite appropriate, कि इस लेसन का जो टाइटल है बिल्कुल उचित है। Purity strengthens soul and body.
Purity पवित्रता आत्मा को और शरीर दोनों को ही शक्तिशाली बनाती है, मजबूती देती है। स्ट्रेंथ मीन्स मजबूती देना, शक्तिशाली बनाना। सो गाइस, ये था मेरे लॉन्ग टाइप क्वेश्चन आंसर्स, इनको आप नोटबुक में नोट कीजिए। Okay, bye, take care, have a good day to all of you.